नमस्कार दोस्तों, welcome to world affairs. मैं हूं Prashant Dhawan और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, बांग्लादेश का पहला nuclear power plant. भारत और रूस इसको कैसे बिल्ड कर रहे हैं, इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, ये सब हम यहाँ पे जानेंगे ना। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे आपको समझना होगा, बांग्लादेश अभी के लिए है एक लोअर मिडिल इनकम नेशन। इनका टारगेट यह है कि 2021 के अंत तक ये अपनी नज़र में बने एक मिडिल इनकम कंट्री और उसके बाद 2030 तक ये बन जाए एक अपर मिडिल इनकम कंट्री। ये जो कैटेगराइजेशन है ये करता है वर्ल्ड बैंक। नाउ अगर बांग्लादेश को भविष्य में बनना है एक अपर मिडिल इनकम कंट्री तो इनको चाहिए होगी एनर्जी, पावर, और उसका देखो सबसे बेहतरीन सोर्स आज के समय है न्यूक्लियर पावर। और इसलिए बांग्लादेश आज के समय बनवा रहा है अपना पहला nuclear power plant जिसका नाम है रूपपुर nuclear power plant. ये पावर प्लांट एक बार मैं चाहता हूं आप मैप में देख लें। सो, यहाँ पे मैं जूम इन कर रहा हूँ towards Rooppur nuclear power plant और ये आपको मिलेगा पद्मा नदी के किनारे पर। यहाँ पे आप देखेंगे ये जो नदी आ रही है ना, यहाँ पर ये नदी है पद्मा नदी, ठीक है। और यहाँ पे आप देख पाएंगे ये है इसकी साइट। अभी भी यहाँ पर कंस्ट्रक्शन चल रही है, आप देखेंगे काफ़ी यहाँ पर रिएक्टर अभी भी बन रहे हैं, इन प्रोसेस है आ, इसका कंस्ट्रक्शन। और उम्मीद यह है कि 2023 तक इसका फर्स्ट यूनिट हो जाएगा ऑपरेशनल। और ये इनकी कैपिटल से कितना दूर है, देखो ज़रा दूर है नहीं टू बी ऑनेस्ट। आप अगर यहाँ पर देखें तो यहाँ पे आपको दिखेगा ढाका, ठीक है। तो ढाका से रिलेटिवली काफ़ी पास है ये nuclear power plant और काफ़ी सेफ एरिया में भी है। यहाँ पे भूकंप के चांसेस काफ़ी कम है, सुनामी साइक्लोन के चांसेस काफ़ी कम है, तो it is a very safe area to build a nuclear power plant. अब इस प्लांट का जो मेन फाइनेंसर है वो कौन है, ये है Russia. Russia ने 2015 में बांग्लादेश को एक लोन दिया अराउंड 11.38 बिलियन डॉलर्स का। आज के समय जो कन्वर्जन रेट है उसके हिसाब से आप कह सकते हैं रफली हम यहाँ पे बात कर रहे हैं अराउंड 81 टू 82,000 करोड़ रुपीस का लोन दिया। और इसके बदले में इन्होंने ये कहा कि हमारी ही कंपनी आपके देश में बनाएगी एक nuclear power plant. तो इनिशियली यहाँ पर सिर्फ Russia इन्वॉल्व था, India एक्चुअली यहाँ पर पिक्चर में आया 2018 में, जब भारत, रूस और बांग्लादेश ने साइन किया एक tripartite pact civil nuclear cooperation को लेकर, जिसके अंडर भारतीय कंपनीज ने यह कहा कि ठीक है, जो मेन क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर है, रिएक्टर, उसके अलावा जो और फैसिलिटीज होती है सेफ्टी की, ये सब तो बनाएगी रशियन सरकारी कंपनी, मगर जो आसपास का और काम है, ट्रांसमिशन लाइन, इस प्लांट को मेंटेन कैसे करना है, ये सब एक्चुअली संभालेगी इंडियन कंपनीज। तो India भी यहाँ पर कूद गया 2018 में। और भारत और रूस की जो कोऑपरेशन है न्यूक्लियर प्लांट्स को बिल्ड करने में, ये सिर्फ बांग्लादेश तक सीमित नहीं है। भविष्य में आप देखोगे कि कई अफ्रीकन देश हैं, वहां पर भी भारत और रूस मिलकर बनाएंगे nuclear power plants. ना क्वेश्चन यहाँ पर यह आता है, Russia ये सब चाइना के साथ मिलकर क्यों नहीं कर रहा, इसका रीजन क्या है? तो बहुत कुछ यहाँ पे आपको जानने को मिलेगा। A lot to know, a lot to discuss as always. But before we begin, एक क्वेश्चन यहाँ पे मैं आपसे पूछूंगा। क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पर यह है, काकरापर थ्री ये एक न्यूक्लियर पावर प्लांट का रिएक्टर है। 2020 साल में ये काफ़ी हद तक न्यूज़ में था। आपको सिंपली यहाँ पर यह बताना है कि काकरापर थ्री आपको किस राज्य में मिलेगा, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, गुजरात या फिर राजस्थान। कमेंट सेक्शन में करो आंसर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के एंड में। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि मैंने आपके लिए बनाई है एब्सोल्युटली फ्री टेस्ट सीरीज। अगर आपका टारगेट है UPSC 2021 या आप प्लान कर रहे हैं कि एक बार 2022 में आप एक अटेम्प्ट देंगे UPSC एग्जाम के लिए, तो सिंपली यहाँ पर कमेंट सेक्शन में जाओ, यहाँ पे लिखा होगा world affairs test series made by me, यहाँ पे क्लिक कर दो। अगर आप मोबाइल फ़ोन पे हैं तो पहले जो Unacademy की ऐप है डाउनलोड कर लो, वहाँ पर रजिस्टर कर लो और फिर इस लिंक पर क्लिक करना, आपके सामने खुलेगा ये पेज और आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है एनरोल पर। अगर आपसे कोई कोड मांगे, कोड डाल देना PD10 और आप एनरोल हो जाओगे इस टेस्ट सीरीज में। पहला टेस्ट इस सीरीज का होगा कल 3 अप्रैल को और मैंने यहाँ पे ऐसे क्वेश्चन बनाए हैं जो हिस्ट्री, ज्योग्राफी, साइंस हर सब्जेक्ट को प्रॉपरली कवर करेंगे और आपको प्रॉपर तरीके से प्रिपेयर करेंगे फॉर UPSC prelims 2021 and even beyond. So enrol करिए World Affairs Test Series में। नाउ एक क्वेश्चन आपके माइंड में यहाँ पर यह आएगा कि ठीक है, बांग्लादेश का जो ये न्यूक्लियर पावर प्लांट है यहाँ पर India की भी पार्टिसिपेशन है, तो India की तरफ से यहाँ पे क्या सरकारी कंपनीज पार्टिसिपेट कर रही हैं या फिर प्राइवेट कंपनीज? तो आप जान के हैरान होंगे कि ज़्यादातर जो पार्टिसिपेशन है ये है फ्रॉम प्राइवेट प्लेयर्स। India ने यहाँ पर हाल ही में क्या किया कि बांग्लादेश को दिया है वन बिलियन डॉलर्स का line of credit. Line of credit एक टाइप का होता है उधार। इस पर India ने यहाँ पर यह कहा है कि न्यूक्लियर पावर प्लांट से रिलेटेड कोई भी आपको सर्विस चाहिए, कोई इक्विपमेंट चाहिए तो इंडियन कंपनी से आप परचेज कर सकते हैं। बस जो पेमेंट है ये आपको करनी है बहुत ही लंबे समय में, 30-40 साल में, also at a very low interest rate. तो India ने आप कह सकते हैं एक सॉफ्ट लोन दिया है बांग्लादेश को for Rooppur nuclear power plant. और इसमें होगा क्या, देखो ऑलरेडी कई इंडियन कंपनीज हैं जो इन्वॉल्व हैं आज के समय बांग्लादेश के प्रोजेक्ट में। For example Hindustan construction company of India, ये बना रही है इस प्लांट का बहुत सारा नॉन क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर। उसके अलावा हाल ही में लार्सन एंड टूब्रो और ट्रांसलेट लाइटिंग लिमिटेड, इनको दिए गए हैं कॉन्ट्रैक्ट पावर इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करने के लिए। क्योंकि देखो प्लांट तो आपने बना दिया, अब प्लांट के आसपास आपको चाहिए ट्रांसमिशन लाइंस, जिससे जो ये बिजली है ये पहुंचेगी ढाका तक, आसपास के रीजन्स तक। क्योंकि इनको उम्मीद यहाँ पर यह है कि इवेंचुअली इस प्लांट से बांग्लादेश प्रोड्यूस करेगा 1200 मेगावाट की इलेक्ट्रिसिटी। ना यहाँ पे आप लोग कह सकते हैं कि ठीक है इंडियन कंपनीज इन्वॉल्व है, Russia फाइनेंस कर रहा है, मिलके हम बना रहे हैं बांग्लादेश का प्लांट, मगर ये जियोपॉलिटिकल कंटेक्स्ट से सही लग नहीं रहा। होना यहाँ पर क्या चाहिए था कि जापान India या फिर यूएस India मिलकर बनाते ये प्लांट। Russia को यहाँ पे इन्वॉल्व क्यों किया? Russia के साथ जो रिलेशंस है ये ढलान पर है। हाल ही में भारत और रूस का समिट भी नहीं हुआ, तो ऐसे प्रोजेक्ट्स में Russia के साथ काम करना कोई सेंस बनाता है? देखो बिल्कुल बनाता है, क्योंकि रशियन कंपनीज और इंडियन कंपनीज एक दूसरे को सूट करती है। क्या है कि रशियन कंपनीज की जो स्पेशलिटी है ये है क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर, जो भारतीय कंपनीज हैं इनकी स्पेशलिटी है नॉन क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर। जो चाइनीज कंपनीज हैं ये दोनों संभाल लेती हैं। अब फॉर एग्जाम्पल पाकिस्तान में भी चाइना बना रहा है सिविल यूज़ के लिए न्यूक्लियर पावर प्लांट्स। तो इसका जो सारा काम है, रिएक्टर बनाना, मेंटेनेंस करना, पावर ग्रिड सेटअप करना, ये सारा काम संभाल रही है चाइनीज कंपनीज। तो Russia को एक्चुअली ज़्यादा कुछ इंसेंटिव, ज़्यादा फायदा होता नहीं है चाइना के साथ काम करके, या तो Russia कमाएगा या तो चाइनीज कंपनीज कमाएंगी। तो इसलिए ना सिर्फ बांग्लादेश में, इन द फ्यूचर आप देखोगे कि कई अफ्रीकी देश, प्राइमरली इथियोपिया में, India और Russia मिलकर काम करेंगे इनके बहुत सारे न्यूक्लियर पावर प्लांट्स को बनाने में। और इसका सिंपल रीजन यहाँ पर यह है कि इंडियन कंपनीज इतनी अग्रेसिव नहीं है कि Russia का बिजनेस सारा खा जाए, और जो रशियन कंपनीज हैं उनकी भी काफ़ी लंबे समय से पार्टनरशिप है विद India. India को ये यूज़ कर सकते हैं to supply parts to Ethiopia या फिर बाकी जो कंट्रीज है यहाँ पर। तो एनर्जी सेक्टर में, स्पेशली न्यूक्लियर एनर्जी सेक्टर में India और Russia की पार्टिसिपेशन आप देखोगे बहुत से देशों में अराउंड द वर्ल्ड। और Russia की तरफ से ये सब जो काम है कौन सी कंपनी संभालती है, ये संभालती है रॉस एटॉम। या आप कह लीजिए Russia में वैसे नवरत्न और महारत्न का सिस्टम होता नहीं है, मगर अगर होता तो ये होती इनकी महा महारत्न कंपनी, क्योंकि ये एक क्राउन जूल है रशियन गवर्नमेंट का। Russia की कुछ गिनी चुनी सरकारी कंपनियां हैं जो कमाती है कुछ प्रॉफिट, उनमें से एक है रॉस एटॉम। इस कंपनी को कहा जाता है world's biggest nuclear company by foreign order, क्योंकि विदेशों में जितने प्लांट इन्होंने बनाए हैं शायद किसी और कंपनी ने नहीं बनाए। और ऐसा नहीं है कि ये लोग सिर्फ India, इथियोपिया या, या फिर बांग्लादेश, इन सब कंट्रीज में काम करते हैं। इन्होंने इससे पहले प्लांट्स बना रखे हैं फिनलैंड में, हंगरी में, यूरोपियाई देशों में। तो रेवेन्यू का एक बहुत बड़ा सोर्स है रशियन गवर्नमेंट के लिए रॉस एटॉम। और देखो ये जो एस्पेक्ट है न्यूक्लियर एनर्जी में कोऑपरेशन का, ये भारत के लिए भी अच्छा है, क्योंकि कहीं ना कहीं हम चाहेंगे कि Russia के लिए हम रहे रेलेवेंट, Russia के लिए हम रहे इंपॉर्टेंट, क्योंकि ये बात बिल्कुल ऑब्वियस है कि लॉन्ग टर्म में Russia झुक चुका है चाइना की तरफ, मगर हम फिर भी चाहेंगे कि Russia के साथ कुछ हद तक हमारे फ्रेंडली रिलेशंस रहें और किसी भी एरिया में जहाँ पे हम कोऑपरेशन कर सकते हैं विद Russia, वहाँ पे हम बिल्कुल कोऑपरेशन करें, चाहे वो ब्रह्मोस मिसाइल हो। देखो फिलीपींस और ब्राज़ील, जहाँ भी हम ब्रह्मोस को एक्सपोर्ट करेंगे वहाँ पे भी Russia का रोल होगा, यहाँ पे जो हम पावर प्लांट बनाएंगे यहाँ पे भी Russia का रोल होगा। तो India Russia की कोऑपरेशन हमेशा आपको दिखेगी इन द कमिंग ईयर्स, चाहे डिफेंस सेक्टर हो या फिर पावर सेक्टर हो। सो, वापस आते हैं अपने क्वेश्चन पे कि काकरापार थ्री ये रिएक्टर आपको कहाँ पर मिलेगा, तो सही उत्तर यहाँ पे है option option C Gujarat is the right answer. Gujarat में है काकरापार न्यूक्लियर पावर प्लांट और उसका पार्ट है काकरापार थ्री रिएक्टर। और हाल ही में यहाँ पर क्रिटिकलिटी हमने अचीव कर ली थी और ये एक बहुत ही बड़ी उपलब्धि थी भारत के लिए। और इन द फ्यूचर आप देखोगे कि बहुत सारे और हमारे पावर प्लांट है वो भी कंस्ट्रक्ट हो रहे हैं, कई राजस्थान में हैं, कई तमिलनाडु में हैं, और आने वाले आप कह सकते हैं चार से लेकर पाँच साल में भारत में आप देखोगे कि जो न्यूक्लियर पावर है इसका बहुत ही एक्सटेंसिवली हम यूज़ करना स्टार्ट कर देंगे, स्पेशली तीन राज्यों में, गुजरात, राजस्थान और तमिलनाडु। तो इसी के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.